हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? तो आज की क्लास में एक बहुत छोटा सा कॉन्सेप्ट आपसे डिस्कस करने आया हूं। वो कॉन्सेप्ट है जीरो FACTORIAL वन क्यों होता है। परमुटेशन कॉम्बिनेशन का एक बड़ा छोटा सा कॉन्सेप्ट है। बहुत बार बच्चों को इसमें कंफ्यूजन होता है जब हम क्लास के बीच में बताते हैं यार जीरो FACTORIAL वन होता है, वन FACTORIAL वन है, टू FACTORIAL वन टू है, थ्री FACTORIAL सिक्स है। तो जीरो FACTORIAL वन क्यों होता है, उसका क्या लॉजिक है वो मैं आपको बताता हूं। बहुत सारे बच्चों को जनरली कंफ्यूजन रहता है ये, है ना। हम लोग क्लास के बीच में इसको बताते भी हैं, पर मैं फिर भी अलग से इसको बता रहा हूं कि जीरो FACTORIAL वन क्यों होता है। बहुत ध्यान से सुनिएगा, बड़ा छोटा सा प्यारा सा कॉन्सेप्ट है। देखो, हमारे पास जीरो FACTORIAL को वन प्रूव करने के बहुत सारे तरीके हैं, जिनमें से एक इजीएस्ट मेथड मैं आपको बता रहा हूं। हमारे पास होता है एन FACTORIAL जो होता है वो n into n minus one factorial होता है। ठीक है, FACTORIAL के बारे में हम लोगों को आइडिया होता है कि FACTORIAL क्या होता है भाई। अगर फोर FACTORIAL होता है तो four into three into two into one इस तरीके से जाता है। Three factorial three into two into one यानी कि ट्वेंटी फोर, यहाँ पर सिक्स, वन तक जाता है। वन पर आकर हम लोग रुक जाते हैं, क्योंकि अगर जीरो तक मल्टीप्लाई करेंगे तो सारा जीरो आएगा। ये FACTORIAL की बेसिक सी डेफिनेशन है जो परमुटेशन कॉम्बिनेशन में बहुत हेल्प होती है, हेल्पफुल होती है। ठीक है, तो हमारे पास एक ये रिजल्ट होता है n factorial equal to n into n minus one का FACTORIAL। तो इसकी हेल्प से मैं प्रूव करूंगा कि जीरो FACTORIAL वन क्यों होता है। अब हम क्या करते हैं, यहां पर n की जगह वन पुट कर देते हैं, तो उससे क्या होगा, यहां पर आएगा वन FACTORIAL, यहां पर आएगा वन, यहां पर आएगा वन माइनस वन FACTORIAL। ठीक है, तो अब क्या हो गया, ये वन FACTORIAL तो वन है, वन माइनस वन ये जीरो FACTORIAL हो गया, तो जीरो FACTORIAL वन आ गया, जीरो FACTORIAL वन आ गया। यानी कि सिंपल सी बात है, जो हम लोग चाह रहे थे वो प्रूव हो गया। तो वन FACTORIAL भी वन होता है, तो जीरो FACTORIAL हमारा वन आ गया। बिल्कुल सिंपल तरीके से आप लोग इसको देख सकते हैं। ये फार्मूला लगाया, एन की जगह वन डाला, सॉल्व करा तो जीरो FACTORIAL वन आ गया। तो कभी भी एक चीज का ध्यान रखना, कभी भी हमारे स्कूल में ऐसा क्वेश्चन नहीं पूछेगा कि जीरो FACTORIAL वन क्यों होता है, इसे प्रूव करके दिखाओ, ऐसा कभी नहीं आने वाला। बस ये तो एक छोटा सा कॉन्सेप्ट है जो हम लोग परमुटेशन कॉम्बिनेशन में यूज करते हैं और हमें इसका कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए कि यार ऐसा क्यों होता है। क्योंकि मैथमेटिक्स में भैया जब तक हमें ये नहीं पता होता कि यार ऐसा क्यों हो रहा है तो वो मजा नहीं आता। केमिस्ट्री में तो चल जाता है रट लो, फिजिक्स में चल जाता भैया रट लो, है ना, लाइट ऑफ स्पीड इतनी है, अर्थ मूव कर रही है, ये हो रहा है वो हो रहा है। पर मैथ्स में तो भाई प्रैक्टिकल करके दिखाओ कि लॉजिक दिखाओ, लॉजिक क्या है इसका, कि ऐसा क्यों आया, क्या ऐसी कैलकुलेशन हमने करी कि ऐसा क्यों आया। तो आपको सोचना भी चाहिए, जहां भी आपको कोई ऐसा रिजल्ट दे दे कोई यार इसको सोच लो, याद कर लो, नहीं भाई कहाँ से आया क्यों आया। ठीक है, तो रिजल्ट मैंने आपको बता दिया। एक वीडियो मैंने और अपलोड करी है जिस पर मैंने आप लोगों को बताया कि किसी भी नंबर की पावर जीरो वन की होता है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है।
ठीक है मेरे प्यारे बच्चों, मेरा कॉन्टैक्ट नंबर, मेरी सारी डिटेल, टेलीग्राम चैनल का लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है, आप लोग मुझसे कनेक्ट हो सकते हैं उसके थ्रू। ओके बच्चों, बाय बाय, बहुत जल्द मिलते हैं नेक्स्ट बहुत शानदार वीडियो में। Bye bye.